हलो दोस्तों, नमस्कार, मैं आर्ती देवेदी, स्वागत है आपका Study for Life YouTube चैनल में हम कल साउथ अमेर्का की यात्रा कर रहे थे, आईए जानते हैं उसके और क्या-क्या विसेशता हैं और अपनी यात्रा को संपन करते हैं कल हमने Map के थरो, आपको कुछ जगह, कुछ Point बताए थे, आप आसा है आपने उने Atlas में अवस्य से देखा होगा Atlas में देखके उनके आसपास की चीज़ें भी जाने, सब कुछ बताना तो संभव नहीं होता पर जितना हो सकता है बताऊंगी और अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप उसे Comments Box में लिख सकते हैं दच्छड अमेरिका का सबसे नगरी कृत भाग उरुगवे है परागवे दच्छड अमेरिका का स्विर्जर लेंड कहलाता है परागवे को दच्छड अमेरिका का स्विर्जर लेंड कहा जाता है Scidos एक जगह है ब्राजील में जिसे कॉफी पत्तन कहां जाता है चुकि ब्राजील में कॉफी ब्रहद मात्रा में उगाई जाती है Sao Palo Bisu की Kahwa Mandi कहलाती है कहबा का मतलब कॉफी होता है और चूकि कॉफी यहाँ ज़्यादा होती है इसलिए यहां कॉफी बंदरगाय भी है और कॉफी मंडी भी है रैसीफ चीनी पत्तन यानि की रैसीफ जो जगह है वो चीनी पत्तन है एन्टो फागस्टा एने एनो थ्री के लिए प्रसिद्य यानि की नाइट्रेट के लिए प्रसिद्य बॉलिविया दच्छड अमेरिका का सबसे बड़ा इस्थल अबुरुद देश है इस्थल अबुरुद देश कौन से होते हैं जिनके आसपस कोई महासागर नहीं होता है यानि कि वो चारों तरफ से इस्थल किसी देश से घिरे होते हैं उनके चारों तरफ इस्थल होता है जल नहीं जिसमें नदिया नहीं जोडी जाती Cotopaxi, संसार का सबसे उंचा सक्रिय जो अला मिखी है जो एक्वेडर में स्थित है और राजधानी ग्वीटो जो एक्वेडर की राजधानी है यह भी विस्व की सरवादिक उंची राजधानी है पराना, परागवे, उरुगवे और उसकी साहएक नदियों के तंत्र को प्लाटा कहते है प्लाटा हम यह देखिए आगे आपको एक मैप दिखाई दे रहा होगा इस मैप को समझते हैं इसमें हमने जलवाई हूँ और घास के मैदानों को डिस्क्राइब किया है तो यह देखिए यह जो छेत्र है यह बिस्वती जलवाई हूँ है यहाँ यह अमेजन की द्रोडी है और यहाँ पे उश्न आद्र जलवाई हूँ पाए जाती है चुकि यहाँ पे बिस्वत रेखा यहीं से गुजरती है और बिस्वत रेखा गुजरने के कारण यहां जो छेत्र है वो कैसा है आद्र है यहां पर बारिस होती है घने जंगल पाए जाते हैं विस्वत रेखिये बन और इन ही बनों को सैलवास कहते हैं गालसा नामक एक हलकी लकड़ी यहीं पर पाई जाती है जो आपने पहले भी बताया था इससे जीवन रच्छक नौकाओं का निर्माड किया जाता है आईए देखते हैं यह सवाना है यह घास भूमी प्रदेस है जो लानोस वा केमपोस के नाम से जाना जाता है केमपोस यहां है यहां पर केमपोस है और यहां लानोस है यह दोनों घास के मैदान है और दोनों में सवाना जलवायू पाई जाती है यहां पर एरवा नामक एक बनस्पती उपती है जो चाई की तरह होती है जैसा कि हमने बिछले वीडियो में भी बताया था यह प्रेरी घास के मैदान है जो प्लाटा द्रोडी में है इन्हें पंपास यहीं पर पंपास घास के मैदान भी है अर्जन्टिना में जहां पर अलफा अलपा घास उगाई जाती है जो दुधारू पस्मों के लिए बहुत उप्योगी होती है आगे देखते हैं यहां पर उपर देख रहे हैं एक्वेडियर के असपास उष्ण मरिस्तली जलवायू है चिली और उसमें भूमद सागरिय जलवायू है माहसागरिय जलवायू है नीचे यह महासागरी जलवायू है यह भूमद सागरी है यहाँ पे चिली और एक्वाडेर में उस्ट मरुस्थली जलवायू है यहीं पे आपका अटाकामा मरुस्थल है जो चिली में है और यह चिली और एकड़ोर में उस्ट मरुस्थली जलवायू है यहां आप देख रहे होंगे यह सीतोर्स्न मरुस्थल जलवाई उपाई जाती है यहीं पे आपका पेंटागोनिया का मरुस्थल भी है केंडोर संसार का सबसे बड़ा सिकारी पच्छी होता है जो दच्छड अमेरिका में ही पाया जाता है एक रिया पच्छी होता है जो उड़ नहीं सकता है एना कॉंडा अमेजन नदी के आसपास के छेत्रों में पाया जाता है मत्स उद्योग पेरू तटपे होता है जो विस्व में सात्वा इस्थान है एक्वेडोर का गाल पागोस दीप ओलिवर रिडिले टर्टल यानि की विसालकाय कच्छुओं के प्रजनन के लिए अटा कामा मरस्तल नाइटरेट के भंडार हैं जैसा कि हमने बताया चिली का चुक्की कमाता तावे के उत्पाधन के लिए जाना जाता है इसे तबिश्व की तावे की राजधानी भी कहते हैं ये तो थे साउथ अमेरिका से जुड़े हुए कुछ तत्त आईए एक क्राउन बुक है जो फैक्ट्चुल है पॉइंटेड है उसके भी हमने पॉइंट लिए हैं आईए हम उन्हें भी डिस्क्राइब करते हैं क्राउन बुक के साउथ अमेरिका से रिलेटेड दूसरी अमेरिका संसार का चौथा बड़ा महादीप है जिसका अधिकांस भाग दच्छी गोलार्द में स्थित है पनामा नहर इसे उत्तरी अमेरिका तथा दच्छडिम में ड्रैक में पैसेज से अंटार्किटा महादीप से अलग करता है इसका सर्वोच बिंदू माउंट एकांका गुआ है निमनतम बिंदू वाल्डेस प्रायदीप है बिसकी सबसे लंबी तथा हिमाला के बाद दूसरी सबसे उंची परवतमाला एंडीज है बिसकी सर्वोच सक्रिय जोला मकी काटो पैक्सी ये भी एंडीज पर है बिसकी सर्वादिक उंचाई पर इस्थित जील टिटीका का है जो पेरू और बोलीविया के सीमा पर है विश्व की सरवाधिक उचाई पर इस्थित राजधानी लापाज है जो बोलिविया की राजधानी है इस्थाल अवरोध देश दो हैं एक बोलिविया दूसरा परागवे सुस्कतम छेत्र अरिका है उत्री चिली में जो सरवाधिक सुस्क है सबसे बड़ा नगर रियोड जेनेरियो है जो ब्राजील में है विश्व का सरवोच जल प्रपाथ यानकी सबसे उंचा जल प्रपाथ एंजिल जल प्रपाथ है जो बैनेजियोला में ओर निकोन दीपर है दच्षड अमेरिका में इस्टर दीप, फॉकलेंड, गाला पगोस तथा टेरा डेल्फ योगो दीप सामिल है इस महादीप के उत्तर में केरिवियन सागर है उत्तर पूर्ब में उत्तरी अटलांटिक महासागर तता पस्चिम में प्रसांत महासागर है दच्षड अमेरिका का सबसे दच्षडी सिरा होर्न अंत्रीप कहलाता है चिली, पेरू, बोलिविया, एक्वडर वा कोलंबिया को एंडियन देश कहा जाता है किस-किस को चिली, पेरू, बोलिबिया, एक्वडर वा कोलंबिया को रेड इंडियन दच्छडी अमेरिका के मूल निवासी थे यहाँ पर कई मिस्रित प्रजातियों का विकास हुआ जैसे मेश्टिजो प्रजाति का विकास रेड इंडियन तथा येरोपियन से और मुलाटो प्रजाति का विकास निग्रो वा येरोपियन से तथा जैंबू प्रजाति का विकास अस्वेतवा इंडियन के मिस्रण से हुआ है अर्जेंटिना के पूर्वी भाग में सीतोषन घास के मैदान को पंपास कहा जाता है ये संसार की उपजाव घास भूमियों में से एक है और गेहों के उतपादन के लिए भी प्रिसिद्ध है अर्जेंटिना की उत्तरी भाग में ग्रान चाको की निमन भूमी है जिसका मुख ब्रच क्वेब रैको है जिसकी छाल का उपयोग चमड़ा उद्योग में किया जाता है अर्जेंटिना का चाको का मैदान कपास उत्पादन के लिए भी प्रिसिद्ध है अमेजन नदी बेसिन में विस्वत बरसा बन को सेलवास कहा जाता है लानोस उच्नकटवंदी घास के मैदान है जो ओरुनी को नदी द्रोडी एवं ग्योणा उच्छ भूमी में पाए जाते हैं कमपोस भी उच्नकटवंदी घास के मैदान है बालसा संसार की सबसे हलकी लकड़ी है जिसका उपयोग नाव बनाने में किया जाता है अटाकामा एवं पेंटोगोनिया दोप्रमोख मरुस्तालेंड साउथ अमेरिका के अपवाहि की दृष्टी से अमेजन नदी संसार की सबसे बड़ी नदी है पराना परगवे औरोगवे उनकी साइक नदियों की तंतर को प्लाटा कहते हैं जैसा कि हमने पहले भी बताया उपर ब्राजील कोलंबिया और एकवाडोर संसार में कहवा की सबसे बड़े उत्पादक राष्ट है यहां की लाल मिट्टी टेरा रोसा कहवा की खेती के लिए सर्वोतनम है टेरा रोसा ब्राजील कहवे का सबसे बड़ा उत्पादक राष्ट है और इसे कहवे का घर कहा जाता है कहवे का घर कहा जाता है कहवे के बिसाल बागों को फैजेंडा कहते हैं साव पोलो संसार की सबसे बड़ी कहवा मंडी है ब्राजील के सेंटोस बंदरगाय विस्सु का कहवा पत्तन कहलाता है ब्राजील का इटा विरा परबत लॉयस उत्पादन के लिए प्रिसिद्ध है चिली नाइट्रेट एवं तामा का सबसे बड़ा उत्पादक छेत्र है चिली का चुक्की कमाटा तावा खनन छेत्र में परसेद्ध है जैसा कि हमने बताया था यसे तावा की राजधानी कहते है बेनो जोयला का मेरक एबो जील प्रिमुक तेल उत्पादक है तिन उत्पादन में बोलीविया का विस्व में चौथा इस्थान है अटा कामा मरुस्थल में नाइट्रेट के विसाल बंडार पाये जाते है चिली का एंटी फगास्टा बंदरगाय संसार का तामा पत्तन के रूप में बिख्यात है दच्छी अमेरिका को पच्छियों का महादीब भी कहा जाता है यहां के गवानों खाद पच्छियों का बीट पोसक तत्त्य की द्रिष्टी से सर्वोत्तम है यह पेरू तट पर गवाना दीप में मिलता है यहां पर रिया, केंडो, रैनाकोंडा, प्यूमा, आर्मडिलो, लामा, आधी जन्तु पाये जाते हैं यहां की चंद्राकार पेटी, अर्जन्टीना में इस्थित है औरोगवे दच्छडी अमेरिका का सरवादिक नगरी कृद्देश है इसमें बहुत सारे पॉइंट ऐसे है, जो हमने आपको उपर भी बताए अपने नोट से, वीडियो के माध्यम से और इसमें हमने क्राउन बुक के साउथ अमेरिकाप में दिये हुए पॉइंट को भी जोड दिया है आसा है, आपको यह लाबदायक होगा, आपको अगर यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें